Locke & Key season third के एपिसोड नंबर सिक्स की शुरुआत में हम देखते हैं कि एक बार फिर से नीना अपने बच्चों को खींच के घर से लेके जा रही थी, क्योंकि ऑब्वियस बात है इसे अपने बच्चों की जान बचानी थी। ये दोनों ही बोडी के बारे में कह रहे थे, लेकिन नीना कहती है कि उसे लेने के लिए हम वापस से आएंगे और ये लोग जाते हैं और तभी इन्हें एली मिल जाती है, जहाँ पे एली इन सबको बिठा लेती है और रास्ते में पूछती है आखिर हुआ क्या, लेकिन टाइलर कहता है कि यहाँ से बस जल्दी से जल्दी चलो। यहाँ हम देखते हैं कि फ्रेडरिक ने अब जब ब्लैक डोर ओपन कर दिया था और वहाँ पे एक बहुत बड़ा होल हो गया था जो कि दूसरी दुनिया का था, वहां से डीमंस वगैरह निकलने चाहिए थे, लेकिन वहां से कुछ भी नहीं निकल रहे थे और ये कहीं ना कहीं शांत हो गई थी सारी चीज। तो फ्रेडरिक को समझ में आ गया था कि कोई चीज तो बाकी है, इस लॉक फैमिली ने मुझे झूठ बोला है और अभी भी एक ही बाकी है जिसे ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इन्हें सबसे पहले तो लॉक फैमिली को ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि वही जाके बताएंगे कि आखिर आखिरी की कहाँ पर है। यहाँ पे हम बोडी को देखते हैं जिसकी सोल बाहर की तरफ घूम रही थी और वो सीधा अपने अंकल के पास में जाता है जो कि बहुत बड़े एंसेस्टर है और उनसे जाके मदद मांगता है कि आखिर अब मैं क्या करूँ, मेरी फैमिली बहुत बड़ी मुसीबत के अंदर है, फ्रेडरिक मेरी फैमिली के पीछे आने वाला है, उन्हें मारने वाला है। जहाँ पे अंकल बताते हैं कि नहीं बोडी, तुम कुछ भी नहीं कर सकते, इस घर की चार दीवारी के बाहर तुम नहीं निकल पाओगे, बस यहीं पे रह जाओगे, तुम्हें जो भी करना है तुम्हें यहीं पे रह के करना होगा। अब तक हम सैम को भी देख पाते हैं। गाइस सैम बहुत पुराना कैरेक्टर है, अगर आपने लॉक एंड की के कुछ पहले के सीजन देखे हैं तो आप सैम को जानते होंगे। खैर सैम यहाँ पे बोडी को समझाता है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, तुम इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें कर सकते हो। लेकिन बोडी को पता था कि सैम ने उसके फादर को मारा है, तो वो उसके ऊपर हमेशा से गुस्सा था, कभी भी उसे माफ नहीं करता था, बल्कि उसे कहता था कि यहाँ से चले जाओ। हालांकि सैम ने इस फैमिली की एक दो बार मदद भी करी है, लेकिन बोडी के ऐसे कहने पे सैम की सोल यहाँ से चली जाती है। असल के अंदर सैम की सोल भी यहीं पे अटकी हुई थी। तो यहाँ पे ये जो बेंजामिन अंकल थे वो बोडी को समझाने लगते हैं कि मैं मानता हूँ कि सैम ने बहुत सारी गलत चीजें करी है, लेकिन सच में उसने तुम्हारी फैमिली की मदद भी करी है और वो आगे जाके भी तुम्हारी मदद कर सकता है, एक बार चाहो तो जाके बात कर लो। जिसके बाद सीन सीधा अगली सुबह पे शिफ्ट हो जाता है। यहाँ पे एली इन सब लोगों की ब्रेकफास्ट बना रही थी, तभी नीना के पास में जॉश का कॉल आता है जो कि कह रहा था कि हम शायद बात करने वाले थे, लेकिन दो दिन से तुमने कॉल नहीं किया। अब नीना आखिर उसे कैसे बताती कि उसके घर के अंदर क्या कुछ चीजें चल रही है, और वो कहता है कि बच्चों को शायद अभी तुम्हें नहीं लगता कि हमें दूर रखना चाहिए इन चीजों से। जहाँ पे नीना भी सेम चीज ही कहती है कि हाँ बिल्कुल तुम्हारी पूरी बात समझ पा रही हूँ, अगर हम मिलते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन बच्चों को थोड़े टाइम के लिए दूर रखते हैं। क्या बॉडी अभी ठीक है? जहाँ पे नीना कहती है कि हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। और ये लोग बाद में मिलने का प्लान बनाते हैं। नीना बहुत ज्यादा जल्दबाजी के अंदर थी और क्योंकि वो बहुत परेशान थी कि वो जॉश को कुछ समझा नहीं पाएगी, और वो जॉश को कहती है कि ठीक है हम बाद में मिलते हैं, और उसका फोन रख देती है। वो ये बता के रखती है कि वो एली के घर पे है। अब यहाँ पे एली उसके पास में आती है तो नीना उसे कहती है कि आखिर मैं कितनी बड़ी प्रॉब्लम के अंदर हूँ, मैं आखिर जॉश को क्या समझा पाऊंगी, और मैं उसे झूठ भी नहीं बोल पा रही थी कि आखिर मैं कहाँ पर हूँ। जिसके बाद में यहाँ पे तीनों बच्चे एक साथ में बैठे थे, यानी कि किंजी, टाइलर और रूफस, ये तीनों ही सोच रहे थे कि अब आगे जाके इन्हें क्या करना है। अब जैसे कि रूफस को भी पता चल ही गया था कि बॉडी के अंदर तो डॉज की सोल थी और वही सारे काम करवा रही थी, और रही बात अब फ्रेडरिक की जो कि इनके पीछे आने वाला है, तो उससे इन्हें बचना पड़ेगा क्योंकि वो हंड्रेड एंड टेन परसेंट आज नहीं तो कल यहाँ पे आ ही जाएगा। कहीं ना कहीं टाइलर इन सबको नेगेटिव कर रहा था कि हमारे पास में कोई की नहीं है, हम उनसे लड़ नहीं सकते हैं, तो आखिर हम करेंगे क्या। किंजी उसके ऊपर बहुत बुरी तरीके से चला देती है कि अगर तुम लड़ नहीं सकते हो तो आखिर तुम नेगेटिविटी क्यों फैला रहे हो, तुम्हारे पास कोई दूसरा आइडिया है तो तुम खुद ही बता दो। तो यहाँ पे रूफस सबको आइडिया बताता है कि क्यों ना हम कमांडर टेक्निक का इस्तेमाल करें, हमें फ्रेडरिक को भटकाना होगा, किसी ऐसी चीज के अंदर भटकाना होगा जिससे कि उसका ध्यान इधर उधर हो जाए और उसके बाद हम चाबियों को चुरा सकते हैं, जिसके लिए इन्हें प्रॉपर एक प्लानिंग करनी पड़ेगी। यहाँ दूसरी तरफ सीन जॉश के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। वो अपनी बेटी के साथ यानी जैमी के साथ में लाइब्रेरी के अंदर ही था।
अभी तक ये दोनों नॉर्मल बातें वगैरह कर ही रहे थे कि आखिर नीना से क्या बात हुई, बोडी वहाँ पे था या नहीं था। और इतनी ही देर के अंदर यहाँ पे फ्रेडरिक का वही कैप्टन पहुंच जाता है जो कि जॉर्ज से ही पता लगाने के लिए आया था कि आखिर लॉक फैमिली कहाँ पर होगी। अब तक यहाँ पे जैमी बाहर नहीं निकली थी और जॉर्ज को भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये आदमी कौन सी चाबी के बारे में बात कर रहा है और नीना के बारे में क्यों पूछ रहा है। उसने नीना के बारे में कुछ भी नहीं बताया था। जैमी बस फोन लेने के लिए इधर उधर भाग रही थी। इतनी देर में जॉश के हाथ में बंदूक आ जाती है, लेकिन वो इस आदमी को शूट करता है तो उसे गोली लगती ही नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि ये तो डीमन है तो इसे गोली कैसे लगेगी। लेकिन जब इसके हाथ में गोली आती है जॉश को सीधा शूट कर देता है और फिर जॉश से पूछता है कि बता आखिर नीना कहाँ पर है। वो नहीं बताता, लेकिन इतनी देर में पीछे से जैमी चिल्ला के आती है कि डैडी। तो अब इस आदमी ने तो ऑब्वियसली बात है जैमी को देख लिया था तो वो जैमी को पकड़ लेता है। अब जैमी की जान बचाने के चक्कर में जॉश को बताना पड़ता है कि आखिर एली, नीना, लॉक फैमिली कहाँ पर है। या दूसरी तरफ हम फ्रेडरिक को देखते हैं जो कि सारी चाबियों को एक जगह पे रख रहा था और बस ढूंढने की कोशिश कर रहा था कि आखिर आखिरी चाबी कौन सी बची है जो यहाँ पे नहीं है। लेकिन बुक के अंदर जितनी भी चाबियां लिखी हुई थी वो सारी की सारी यहाँ पे पड़ी थी। फ्रेडरिक की बुक काम की बिल्कुल भी नहीं थी, इसी कारण वो इसे फाड़ के फेंक देता है और ये सारी चीजें बोडी दूर से खड़ा होकर देख ही रहा था। अब वो काफी ज्यादा परेशान भी था। आखिर के अंदर बोडी की बात सैम से हो ही जाती है। सैम उसे बताने लगता है कि कैसे उसने उसकी फैमिली की मदद करी हुई है पहले भी दो बार, जैसे कि किंजी की मदद करी थी उसे नई चाबी ढूंढवा के, और अब अगर वो चाहे तो वो पक्षियों से बात कर सकता है, यानी कि स्पैरो जो हवा के अंदर उड़ती है, सोल की एनर्जी को महसूस कर सकती है और अगर जैसा भी बोडी चाहे तो वैसी चीजें कर भी सकती है। यहाँ दूसरी तरफ टाइलर बैठ के अपनी घर का मैप बना रहा था। तभी किंजी आती है और उसे गिल्टी फील होती है कि उसने शायद तक टाइलर को बहुत ज्यादा ही बोल दिया, लेकिन यहाँ पे टाइलर कहता है कि नहीं नहीं ऐसी कोई भी बात नहीं है, हमें आखिर सोचना तो पड़ेगा ही कि आखिर हम करने क्या वाले हैं और हमें उसे जाके वापस से लाना भी पड़ेगा, लेकिन उसके लिए हम कर क्या सकते हैं। कहीं ना कहीं इन्हें तो इस चीज का गिल्ट भी हो रहा था कि अगर ये बोडी को ना ला पाए तो क्या होगा, क्योंकि किंजी ने आखिरी बार उसके ऊपर बहुत गंदी तरीके से चिल्लाया था और अगर बोडी वापस नहीं आया तो उसे जिंदगी भर का गिल्ट ही रह जाएगा कि वो बोडी से कभी मिल नहीं पाई। यहाँ दूसरी तरफ एली और नीना भी मिलकर यही प्लान बनाते हैं कि आखिर अब इन्हें आगे जाके क्या करना है। सबसे पहले तो इन्हें हथियारों की जरूरत होगी। एली जिसके बाद में नीना को अपने साथ बेसमेंट में लेकर आती है और बताती है कि मेरा जो लैंडलॉर्ड है वो एक कारपेंटर था, तो कुछ छोटे मोटे सामान तो है यहाँ पर। इन चीजों को देख के नीना खुश हो जाती है कि चलो हमारी थोड़ी बहुत तो मदद हो ही सकती है इन चीजों से। तभी नीना के पास में जॉश का कॉल आता है तो नीना लगती है कि वो बस यूं ही कॉल कर रहा होगा, तो वो उसे उठा के कहती है कि मैं थोड़ी बिजी हूँ, लेकिन तभी जॉश यहाँ पे सब कुछ बताना शुरू करता है कि आखिर उसके साथ हुआ क्या। ऊपर से वो आदमी जैमी को भी ले गया, जहाँ पे नीना कहती है कि हम तुम्हारी बेटी को वापस ले आएंगे, तुम बिल्कुल टेंशन मत लो, तुम बस यहाँ पे आ जाओ। नीना भाग के जाती है, अपने बच्चों को बताती है कि हम लोगों को यहाँ से जल्द से जल्द निकलना पड़ेगा क्योंकि फ्रेडरिक के कैप्टन ने जॉश के ऊपर अटैक किया, उसे गोली मार दी, इसी के साथ में वो जैमी को भी ले गया, वो हम लोगों को जल्दी ढूंढ लेगा। इतनी ही देर में वही कैप्टन का आदमी जैमी को लेकर इस घर तक पहुंच चुका था। जैमी यहाँ पे सबसे माफी मांगती है कि मुझे माफ कर दीजिए, मुझे जान करके बताना पड़ा, नहीं तो ये डैड को जान से मार देता। तो यहाँ पे सब उसे कहते हैं कि कोई बात नहीं, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। अब ये आदमी इन दोनों को रस्सी से बांध देता है और उसके बाद में सबको एक साथ में ही लॉक फैमिली के घर पे चलने के लिए कहता है। रास्ते के अंदर टाइलर कहता है कि तुम्हें काम अगर हमसे है तो हमें लेके जाओ ना, हमें पता है कि आखिर चाबी कहाँ पर है, आखिर तुम इस बच्ची को कहाँ पे लेके जा रहे हो, छोड़ दो इसे। तो ये आदमी कहता है कि जब भी मुझे चाबी मिल जाएगी मैं इसे छोड़ दूंगा, लेकिन टाइलर उसे बहुत ज्यादा फोर्स करता है कि अगर तुम हमें लेके जा रहे हो तो इस बच्ची का कोई काम नहीं है, छोड़ो इसे। और फाइनली वो जैमी को छोड़ ही देता है। जैमी जैसे पीछे की तरफ जाती है तो उसे सारे फैमिली मेंबर मिल जाते हैं, यानी कि नीना, एली, रूफस, और सब उसे बताते हैं कि उसके डैड भी जल्दी यहाँ पे आने वाले हैं। यहाँ पे एली और रूफस बात करने लगते हैं, जहाँ पे इन्हें पता चल गया था कि आखिर जो बॉडी है वो अपनी असली सोल के अंदर है ही नहीं, इसीलिए ये सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है। और अब तो जैमी को भी ऑब्वियसली बात है सारे मैजिक के बारे में पता था, तो उसे पता चलता है कि फ्रेडरिक यहाँ पे आ गया है। इसी के साथ में अब यहाँ पे जॉश आ गया था, लेकिन उसके कंधे के ऊपर गोली लगी हुई थी, वो फिर भी बिल्कुल ठीक रिएक्ट कर रहा था। अपनी बेटी को देख के अच्छा फील करता है, लेकिन तभी उसे चक्कर आते हैं और वो गिर जाता है। नीना इसी वक्त एंबुलेंस बुलाती है। या दूसरी तरफ हम बॉडी को देखते हैं जो कि अपनी पावर से इन पक्षियों को कहीं ना कहीं कंट्रोल करने की कोशिश करता है, लेकिन सैम उसे बताता है कि वो ऐसे तुम्हारी बात नहीं सुनेगी, थोड़ा सा शांत हो जाओ तुम, उसके बाद में अपनी एनर्जी को महसूस होने दो। जिसके बाद में बॉडी उनके ऊपर कंट्रोल करना सीख जाता है। या दूसरी तरफ हम नीना को देखते हैं जो कि जॉश को हॉस्पिटल लेके आई थी, उसे एडमिट करवाती है। जॉश को इस वक्त कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर कौन सी चाबियों की बात हो रही है। नीना उसे कहती है कि मैं तुम्हें समझाना चाहती हूँ, लेकिन मैं तुम्हें समझा नहीं पाऊंगी, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो कि अनकही है। जॉश कहता है कि मैं हर एक चीज पे विश्वास करने के लिए तैयार हूँ, बता के तो देखो। जहाँ पे नीना उसे कहती है कि क्या तुम्हें पता है कि कुछ टाइम पहले तक तुम भी दूसरी दुनिया के दरवाजे के बारे में बात किया करते थे, वो दुनिया असलियत के अंदर है, लेकिन वहाँ पे हमारे जैसे लोग नहीं, बहुत बुरे बुरे लोग रहते हैं, डेविल रहते हैं वहाँ पे। इसी के साथ में कुछ चाबियां हैं जिनके अंदर मैजिक है, मुझे पता है कि तुम कुछ टाइम बाद में इन चीजों को नहीं याद रख पाओगे, लेकिन ये जो भी चीजें हैं बहुत ज्यादा खतरनाक है। अब तक यहाँ पे किंजी और टाइलर पहले से ही प्लान बना के आए थे कि आखिर वो फ्रेडरिक को किस तरीके से एक प्लान के अंदर फंसाएंगे। उसे वही गोस्ट वाली की से बताया जाएगा कि इस चाबी से तुम दरवाजे की दूसरी तरफ जाओ और तुम्हें वो जो छुपाई हुई चाबी है वो ग्रेवयार्ड के अंदर मिलेगी, ताकि जैसे ही फ्रेडरिक की बॉडी उस दरवाजे से बाहर जाए तो बॉडी की सोल फ्रेडरिक की बॉडी के अंदर आ जाए। लेकिन तभी यहाँ पे पता चलता है किंजी को कि यहाँ पे सारी की सारी बर्फ जम गई है। इसका मतलब है कि बॉडी के पास में तो कुछ और ही प्लान है, वो एक स्पैरो के अंदर बदल गया था। अब किंजी और टाइलर तो दोनों अपने अपने घर के अंदर आ गए थे। इसी के साथ में नीना और एली भी अब अपने बच्चों की मदद करने के लिए घर से निकलने वाले थे। यहाँ पे फ्रेडरिक अब इन दोनों से पूछता है कि बताओ आखिर आखिरी चाबी कहाँ पर है, जहाँ पे टाइलर उसे पूरी तरीके से पागल बना देता है और कहता है कि हमने आखिरी चाबी ग्रेवयार्ड के अंदर छुपाई है, इसके लिए तुम्हें उस दरवाजे से होके जाना पड़ेगा, वहाँ पे तीन सौ मीटर आगे तुम्हें वो चाबी मिल जाएगी। फ्रेडरिक का दिमाग चलता तो है और वो कहता है कि तुम्हें जरूरत क्या थी उस चाबी को छुपाने की। टाइलर कहता है कि उस चाबी का ताकि कोई इस्तेमाल ना कर सके, हमारे पास बस वही जगह थी, क्योंकि एक चाबी को ढूंढने के लिए दूसरी चाबी का भी इस्तेमाल होता है, इसीलिए। अब फ्रेडरिक इस चाल के अंदर फंस जाता है और अपने इसी कैप्टन को कहता है कि उस चाबी को लेने के लिए तो तुम जाओगे। यहाँ पे एली और नीना दोनों ही अपने बच्चों को बचाने के लिए घर की तरफ निकल गए थे। रूफस भी जैमी को कहता है कि क्यों ना हम भी चले इन सब की मदद करने के लिए। अब ये सभी उसी दरवाजे के सामने खड़े थे जहाँ से अगर किसी को भी भेजा जाएगा तो उसकी सोल बाहर निकल जाएगी। यहाँ पे किसी को एक छोटी सी चिड़िया भी दिखाई देती है जो कि दूसरे दरवाजे से अंदर की तरफ आती है और बाहर चली जाती है, यानी कि चिड़िया की सोल तो बाहर रह गई और तभी वो चिड़िया वापस से जिंदा हो जाती है और उसके अंदर बॉडी की सोल थी। किंजी को समझ में आ गया था कि बॉडी एक बार के लिए तो घर के अंदर आ गया है और तभी फ्रेडरिक अपने उस कैप्टन को धक्का मार के बाहर भेज देता है और कहता है कि जाओ और जाके चाबी ढूंढो, अगर उस ग्रेवयार्ड के अंदर चाबी नहीं मिली तो तुम सब लोगों का बहुत बुरा हाल हो सकता है। यहाँ पे किंजी भी टाइलर को समझा देती है कि बॉडी हमारे बिल्कुल आसपास ही है, बस हमें उसके प्लान का इंतजार करना होगा। अब तक यहाँ पे नीना और एली भी पहुंच चुके थे और फ्रेडरिक जैसे ही बाहर निकलता है तो उसके ऊपर ये दोनों ही हमला कर देती है, लेकिन फ्रेडरिक तो फ्रेडरिक था, बहुत ज्यादा पावरफुल था, तो वो एली को भी एक झटके के अंदर गिरा देता है और नीना भी उसे नहीं संभाल पाती है। लेकिन इन सब के चक्कर के अंदर किंजी ने फ्रेडरिक की पोटली को खोल दिया था जिसके अंदर से काफी सारी चाबियां नीचे गिर गई थी। तभी सबसे पहले वो उस चाबी को निकालते हैं जिससे कि ये लोग इंसान बना सके। स्टार्टिंग के एपिसोड के अंदर ही हमने देखा था कि एक चाबी ऐसी है जो कि जानवर को इंसान बना सकती है और इंसान को जानवर बना सकती है। जैसे वो छोटे से दरवाजे को खोलते हैं तो बॉडी घर के दूसरे दरवाजे से जाता है और एंट्री इसी दरवाजे से करता है जहाँ से वो इंसान बन के बाहर निकलता है। फाइनली बोडी इस पूरी फैमिली को मिल चुका था। दूसरी तरफ फ्रेडरिक को इस बात के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था कि आखिर इस पूरी फैमिली ने मुझे धोखा दिया है। तभी वो एली के पास में चला जाता है, उसका गला पकड़ लेता है और कहता है कि तू तो मुझे दूसरी दुनिया में भी मिली थी ना, अब मैं तुझे जान से मार के रहूंगा, तुझे वापस से उसी दुनिया के अंदर भेज के रहूंगा। वो एली को गले से पकड़ के ऑलमोस्ट उस खड्डे के अंदर डालने ही वाला था कि इतनी ही देर में यहाँ पे रूफस भी आ जाता है और बाकी सारे लोग भी आ जाते हैं। रूफस अपनी माँ को बचाने की कोशिश करता है। इस चक्कर के अंदर फ्रेडरिक ने उसके गले पे चाकू रख दिया और कहा कि अब बताओ मुझे सबके सब लोग मिलके कि वो चाबी कहाँ पर है। तो एली कहती है कि शांत हो जाओ, उस लड़के को छोड़ दो, मैं तुम्हें बता दूंगी कि चाबी कहाँ पर है। लॉक फैमिली तो एकदम शौक के अंदर थी कि आखिर इनके पास अब कौन सी आखिरी चाबी बची है। तो एली कहती है कि मुझे पता है कि वो आखिरी चाबी कहाँ पर है, उसने किसी दोस्त के दिमाग के अंदर उस चाबी को छुपाया है। जहाँ पे फ्रेडरिक कहता है कि मैं अब और ज्यादा मजाक बर्दाश्त नहीं करूंगा, अब अगर मुझे नहीं पता चला कि वो चाबी कहाँ पर है तो मैं सबको ही जान से मार दूंगा। लेकिन एली कहती है कि मुझे मेरा बच्चा बिल्कुल सही चाहिए, इस बच्चे के बदले ही मैं तुम्हें उस चाबी के बारे में बताऊंगी। अब तक यहाँ पे दूसरी तरफ फ्रेडरिक का वो कैप्टन भी जाग चुका था। तो फ्रेडरिक अपने उस कैप्टन को कहता है कि इन सबको बंदी बना दो क्योंकि ये सब लोग झूठ ही बोलते जा रहे हैं और इन्हें दरवाजे के अंदर बंद कर दो। इन सब लोगों के हाथ बंद करके इन्हें दरवाजे के पीछे भेज दिया जाता है और फ्रेडरिक यहाँ पे एली को अपने साथ ले जाता है। ये सब लोग आपस के अंदर बात ही कर रहे थे कि आखिर अब ये लोग क्या करेंगे और आखिर आखिरी की किस चीज की होगी, किसने छुपाई होगी, उसका इस्तेमाल क्या हो सकता है। इतनी देर के अंदर दरवाजा खुलने की आवाज आती है। नीना एकदम सामने आ जाती है। दरवाजा खुलने पे फ्रेडरिक का वही आदमी था जो कि उसका कैप्टन हुआ करता था, लेकिन वो बताता है कि मैं वो नहीं हूँ बल्कि मैं तो सैम हूँ। सब लोग एकदम से चौंक जाते हैं कि सैम आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। भूला तो कोई भी नहीं था क्योंकि ये वही आदमी था जिसने कि रैंडल को मारा था, यानी कि रैंडल लॉक, इन तीनों बच्चों के बाप को। और इसी के साथ में गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो आप सभी लोगों को ये एपिसोड कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से इस सीजन के सेकंड लास्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा।